नमस्कार आज की समिक्षा में आपका स्वागत है आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपका PCC आज की चर्चा लोग सभा में हो रहे लोगजाम के उपर में क्यों आज लोग सभा में बहस नहीं हो रही है हला गुला का महाल बना हुआ है उसका कारण ये है कि अभी कुछ दिनों पहले जो कॉंगरेस के लीडर राहूल गांधी ने अपने लंडन यात्रा के दर्मियान जो उन्होंने अपने कई काड़करम में कैमरीज इनुवरस्टी में चैथम हाउस में जो एक ठींग टैंक है और पत्रकारों से बात करते हुए जो देश के इस्तिती के उपर उन्हों जो बयान बाजी किया उन्होंने कहा कि देश में डेमोकर्सी के उपर खत्रा है फ्रीडम अप एक्स्प्रेशन पे प्रसंचिन लग रहा है और कोई भी ऐसा मतलब संस्थान नहीं है चाहे जूडिसियरी हो या पारलेमेंट हो या बाकी कोई संस्थान हो जो की सौतन दरूप से काम कर रहा है सब चीजों के उपर में सरकार का नियंतरन बना हुआ है ये राहुल गांदी एक विपक्च के निता के रूप में होँआ पर बोल रहे थे इन चीजों की बात कर रहे थे लेकिन भाजपा ने उस चीजों को और रहा है कि सरकार ने इसको राहुल गांदी के खिलाब ये कर रहे हैं कि राहुल गांदी इसके लिए माफी नहीं मांगेंगे क्योंकि राजनासिंग ने लोग समाब में बोलते हुए क्लियर कट कहा था उन्होंने कि राहूल गांधी ने इस तरह की बात कह के देश के बारे में निगेटिव टिपनी करके वो वहाँ पे एक भूत बड़ा गलत काम किया है और इसके लिए उनको इसके लिए माफी मंगनी चाहिए आज पूरी सरकार का और भाजपा का यह स्टेंड है दूसरी तरफ राहूल गांधी ने कहा कि मैं एंपी हूँ मैं जनता का रिपरजेंटिटिव हूँ और मुझे अपनी बात को रखने का अधिकार है तो महाँ तो एकदम रसा कसी वाली महाँ है अलाकि मैंने आज देखा एक फॉरम पर बोलते हुए ग्रिह मंतरी आमिसा ने कहा है कि उन्हें ने कहा कि अगर वो फॉरवर्ड आते हैं कॉंग्रेस हमसे बात करने के तयार है तो हम दो स्टेप आगे जाकर के बात करने के तयार है असली बात जो मैं आपके सामने रखने का कोसिस कर रहा हूँ वो ये कि क्या आपको नहीं लगता है कि इस तरह की जो बात हो रही है आखिर रहुल गांधी विपक्ष के नेता है तो देश में और विदेश में वो अपनी बात को रखने की आजादी उनको होनी चाही या नहीं होनी चाही नमर वान नमर टू क्या आपको लगता है कि जो बात रहुल गांधी आज कैंब्रिज उन्वरस्टी में बोले हैं या जो मैंने कहा जो चौथम हाउस है वहाँ पर जो ठिंक टैंक है या फिर पतकारों किसे बाचित करते हैं उन्हों जो कहा वो सारी बातें तो देश के अंदर भी बोलत से नहीं मतलब आप उठाक रेकॉर्ड देख लिजिए कि सारे कुछ चीजें आप छुपा ही नहीं जा सकती हैं अब यह ग्लोबलाइजेशन का मामला है देखिए समझने की बात यह है कि सरकार को चाहे आज भाजपा की सरकार है या पहले कॉंगरिस की सरकार थी या फिर आन आप अपने घर को बंद करकर रखेंगें यह तो एक एक मुद्दे को मतलब करता है तिल से तार बनाने की बात है मालेजे कि रहाल गांदी ने वहां नहीं कह करके यहां पर कहता तो क्या लोग उसको नहीं जानते तो यह तो एक मुद्दा बनाना और रहाल गांदी निस बा मुहापका था कि देश का अंतरिक मामला है लेकिन जब डेमोकरसी के उपर परस्ट चीह लगेगा तो यह सिर्फ भारत तक ही मतलब चीज़ें नहीं होकर रहा जाएंगे चुकि डेमोकरसी और इस तक जो वैल्यूज है यह बेसिकली बैश्विक मामला हो जाता है और देखिए जो विपक्ष का नेता होता है आखिरू मैंने किस बात को क्या बोल रहा है यह तो बेसिकली करता है मैटर अफ इंटर्प्रेशन हो जा रहा है तो राहूल गांधी को मैंने देखा आउस सबसे जो बड़ी बात है कि अतीत में भी आप देख लें मैंने इसके बारें चर्चा भी किया था कि जब यहां पे जैपरकास का आंदोरन हो रहा था तो मुझे याद है उसे में कॉंग्रेस सत्ता में थी कॉंग्रेस आई और उनके साथ CP आई थी और पटना के गांधी मैदान में मतलब नारे लग रह रहते हैं और बिपक्स जो है वो अपनी बात रखेगा इसमें कोई दोमत नहीं है तो उसे पर चप्रकास यह ने कहा था कि आप पस्रूप से कहा था इस बात को मैं पहले भी कर रहा हूं कि कि अगर आप RSS को फासिस्ट कर रहे हैं समझे कि हम भी फासिस्ट चुकि उनको भी जो असली मुद्धा था उनको कि इंडरा गांधी को हराना था अमर्जनसी खिलाप और जो लोग जेलों में बंद थे जो भाजपास लेकर के सारे लोग उसमें बड़े बड़े नेता थे सब उसमें बंद थे तो बिपक्स का काम है अपनी बात को रखना और जो सरकार है हूँ कि अखिर सरकार इतना क्यों घब राही हुई है क्यों इससे चिंतित है अभी भी नेदमोदी के पास अपार सकती है और और बहुमत है और देश में भी उनके समर्थन में लोग है इसा नहीं है कि कोई कोई की लेकिन ये समझ में उझे बात ने आ रही है चाहे राहूल गांदी का विदेश स्यात्रा पर जो दिये गए भासन है उनका या कुछ दिनों पहले बीबीसी का डोकुमेंटरी निकला और फिर अभी निवाक टाइम्स में एक लेक छपा तो उसके उपर इतना इतराज मैं मामता हूँ कि बीबीसी भी दूद का धूला नहीं है यह मैं पहले भी बोल चुका हूँ और विदेश में कई अकवार यह हम लोग पढ़ाते हैं अपने बच्चों को कि जितने भी बड़े बड़े देश में जो एजेंसियांज हैं नियूज के एजेंसियांज हैं और अखवार हैं वो अपनी बात को रखते हैं और BBC का अपना एक क्रेडिट है आपके कहा देने से ऐसा नहीं कि पहली दफ़ा BBC को हैं पर उसको बैंड किया गया है उसके पॉडक्शन को BBC को बैंड कर दिया गया था एक बार इंद्रा गांधी के टाइम में तो इन चीजों से पहुँ ज़्यादा फर्क नहीं करते हैं और अंकुस लगाने का कोसिज करते हैं तो कहीं कहीं एक संदेव पैदा होता है तो मेरा सिर्फ मैं मैं दोनों तरह की बात कर रहा हूं ये हमेंसा मैं स्पस्क कर देना चाहता हूं कि कि किसी को डिफेंड करने की बात नहीं यहां पर या किसी को समर्थन करने की बात नहीं लेकिन जो चीजें समझ मा रहीं उसको मैं आपके साथ सामरे करने का कोशिस करना चाहता हूँ तेकि डिमोकरसी का मतलब ही यही होता है आखिर परजातन तरके से काम करेगा अगर पारलेमेंट ऐसा नहीं है कि पहले भी ऐसा नह आपसे बिदा लेता हूँ फिर जब अगली बार मिलूँगा तो फिर किसी और मुद्यपर आपसे बात करूँगा धन्यवाद